हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका। यदि आप UP आंगनवाड़ी का फॉर्म मोबाइल से भरना चाहते हैं फ्रेंड्स, तो आप one by one step fill up कर सकते हैं, वो भी घर पर बैठे हुए। तो बने रहिए फ्रेंड्स वीडियो के अंत तक और आप मोबाइल से घर बैठे फॉर्म को सिंपल तरीका से आप कंप्लीट भर सकते हैं। तो सिंपली आपको करना क्या है ना कि सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम पर आपको जाना है गूगल क्रोम ओपन करके, ठीक है। उसके बाद आपको सिंपली UP आंगनवाड़ी वाले जो ऑप्शन है उस पर आपको चले जाना है, उस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह से एक पोर्टल ओपन हो जाएगा। उसके बाद आप देखना चाहते हैं कि आपकी जो विलेज है, आपका जो ग्राम सभा है, आपका जो वार्ड नंबर है, उस पर कितनी वैकेंसी है, तो आप सिंपली देख सकते हैं। उसके लिए आपको देखना होगा कि आपका जो यहाँ पर जो डिस्ट्रिक्ट दिख रहा है वो कहाँ पर आपका डिस्ट्रिक्ट है। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर जो ग्राम सभा है उसमें यहाँ पर आप क्लिक करेंगे फ्रेंड्स तो आपको दिखाई देगा कि आपकी ग्राम सभा में कितनी वैकेंसीज है, ठीक है। उसके बाद आपको जब रजिस्ट्रेशन करना है फ्रेंड्स तो नीचे स्क्रॉल करके आ जाना है और जैसे ही आप आ जाते हैं यहाँ पर तो आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा यहाँ पर अप्लाई ऑनलाइन का, ठीक है। और यहाँ पर सिंपल तरीका से आपको दिख जाएगा रजिस्ट्रेशन और लॉगिन का ऑप्शन। सिंपली आपको रजिस्ट्रेशन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने पोर्टल इस तरह से खुलकर आ जाएगा। तो सिंपली फ्रेंड्स ऐसे एक पोर्टल ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको आवेदक का नाम भरना है आपको, ठीक है। यहाँ पर पिता का नाम भरना है, यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट आपको सिलेक्ट कर लेनी है और यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर फिलअप कर लेना है, ठीक है। यहाँ पर मोबाइल नंबर फिलअप करने के बाद फ्रेंड्स आपको सिंपली करना क्या है कि यहाँ पर आधार नंबर आपको डाल लेना है और यहाँ पर ईमेल आईडी आपको फिलअप कर लेना है। ये सब कुछ फिलअप करने के बाद आपको जो ये कैप्चा दिख रहा है यहाँ पर आपको इसको फिलअप कर देना है और सिंपली इस पर उसके बाद आपको रजिस्टर या फिर पंजीकरण करें पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी चला जाएगा। तो जैसे ही जैसे ही रजिस्टर पर क्लिक किया जाएगा फ्रेंड्स तो आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी इस तरह से चला जाएगा, ठीक है। ओटीपी आपको यहाँ पर फिलअप कर देना है ओटीपी के स्थान पर और ये जो कैप्चा दिख रहा है फ्रेंड्स इसको भी फिलअप कर देना है। तो चलिए हम लोग फटाफट ओटीपी को फिलअप कर लेते हैं। जैसे ही आप ओटीपी और कैप्चा फिलअप करने के बाद आप सबमिट पर क्लिक करेंगे तो आपके आ, सामने इस तरह से एक पोर्टल ओपन हो जाएगा, सक्सेसफुल का ऑप्शन दिखने लगेगा और यहाँ पर दिखेगा कि आपने सफलतापूर्वक पंजीकरण कर लिया है। तो फ्रेंड्स जैसे आप सफलतापूर्वक पंजीकरण कर लेते हैं तो आपको लॉगिन कर लेना है, ठीक है। तो लॉगिन करने के लिए सिंपली आपको करना क्या है फ्रेंड्स कि यहाँ पर जो आपने मोबाइल नंबर फिलअप किया था उस मोबाइल नंबर को यहाँ पर फिलअप कर लेना है आपको। ये जो कैप्चा दिख रहा है फ्रेंड्स इसको यहाँ पर फिलअप कर देना है और सिंपली आपको लॉगिन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप लॉगिन पर क्लिक करें तो आपके मोबाइल पर फिर से वंस अगेन एक बार और ओटीपी जाएगा। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं।
तो इस तरह से ओटीपी एक और आ गया है फ्रेंड्स। इस ओटीपी को जो है पुनः यहाँ पर हमें फिलअप कर लेना है और फिर ये जो कैप्चा दिख रहा है यहाँ पर हमें फिलअप करके लॉगिन कर लेना है। तो चलिए फटाफट हम लोग लॉगिन कर लेते हैं। यहाँ पर ओटीपी फिलअप कर लेना है और यहाँ पर आपको कैप्चा फिलअप कर लेना है। तो हम लोग जल्दी से फटाफट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स जैसे ही आप ओटीपी और कैप्चा कोड को फिलअप करने के बाद वेरीफाई या सत्यापित पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह से एक पोर्टल ओपन हो जाएगा। ये जो फॉर्म है फ्रेंड्स आपको छः स्टेप में कंप्लीट करना है, ठीक है। तो आपको सिंपली करना क्या है, यहाँ पर यहाँ पर देख लीजिए। सबसे पहले आपको यहाँ पर जनपद का नाम सिलेक्ट कर लेना है, काफ़ी ईजी है। परियोजना का नाम आपको सिलेक्ट कर लेना है। जैसे आप ओके इस पर ओपन करेंगे फ्रेंड्स, ठीक है, जैसे इस पर आप क्लिक करेंगे तो इस तरह से आपको परियोजना जो शो करेगा उसको आपको सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। उसके बाद आपको करना क्या है, सिंपली यहाँ पर अपने जो ग्राम है आपका, शहरी या फिर ग्राम है, उसको आपको सिलेक्ट करना है कि ग्राम है कि शहर है, ठीक है। तो आप शहर में रहते हो या ग्राम में रहते हो उसको आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर सिंपली आपको पंचायत को सिलेक्ट कर लेना है। जैसे आप ग्राम सभा को सिलेक्ट करेंगे तो उसके बाद यहाँ पर न्याय पंचायत ऑटोमेटिक यहाँ पर शो करने लगेगा। उसके बाद यहाँ पर रिक्त आंगनबाड़ी केंद्र का नाम यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है आपको। उसके बाद चुने पर क्लिक करेंगे तो आपको श्रीमती, यदि विवाहित महिला है तो श्रीमती आपको सिलेक्ट करना है और विवाह नहीं हुआ है तो कुमारी सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। उसके बाद आपको सिंपली यहाँ पर जो आवेदित आवेदिका है उनका नाम यहाँ पर हिंदी में आपको फिलअप कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अंग्रेजी में फिलअप कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर पिता का नाम फिलअप कर लेना है फ्रेंड्स, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर माता का नाम आपको फिलअप कर लेना है, फिर पति का नाम करना है। ये आपका मोबाइल नंबर यहाँ पर शो करेगा। यहाँ पर जन्मतिथि आपको सिलेक्ट कर लेनी है। जैसे आप जन्मतिथि यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे फ्रेंड्स तो यहाँ पर वर्ष, माह और दिन ऑटोमेटिकली चला आएगा, ठीक है। उसके बाद अगला पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे अगला पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक दूसरा जो पेज है ओपन हो जाएगा। तो चलिए फटाफट हम लोग इसको फिलअप कर लेते हैं। जैसे ही फिलअप करने के बाद फ्रेंड्स आप अगला पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने व्यक्तिगत विवरण जो है वो टू पोर्टल खुलकर ओपन होकर आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आपको सिंपली करना क्या है फ्रेंड्स कि आपको यहाँ पर श्रेणी सेलेक्ट करना है, आप किस कैटेगरी से हैं, ओबीसी है, जनरल है, उसको आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आवेदिका है उनका वर्तमान स्थिति आपको सिलेक्ट कर लेना है, यानी कि उसमें आपको जब से इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपको दिखेगा कि विधवा है या फिर तलाकशुदा या अगर कुछ भी नहीं है तो यहाँ पर अन्य पर आपको क्लिक कर देना है इस पर, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर निवास प्रमाण पत्र का जो नंबर है, प्रमाण पत्र संख्या, उसको फिलअप करना है जो तहसील से जारी हुआ है, और आवेदन करते समय जो आवेदन क्रमांक है उसको यहाँ पर फिलअप आपको कर लेना है। उस तरह से आपको जाति प्रमाण पत्र का यहाँ पर प्रमाण पत्र संख्या आपको क्लिक भर लेना है फ्रेंड्स, और यहाँ पर आपको आवेदन क्रमांक फिलअप कर लेना है। और आय प्रमाण पत्र का जो आवेदन क्रमांक है, सॉरी प्रमाण पत्र संख्या उसको यहाँ पर फिलअप कर लेना है, और यहाँ पर आय प्रमाण पत्र के आवेदन क्रमांक को फिलअप कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर ओके करना है। उसके बाद अगर आप बीपीएल जो कार्ड धारक हैं उससे आप नीचे हैं तो आप लिख सकते हैं हाँ, और नहीं तो फिर आप लिख सकते हैं नो। उसके बाद अगला पर आपको क्लिक कर देना है।
फ्रेंड्स, जैसे ही आप अगला पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो डॉक्यूमेंट है उसका डिटेल्स फिलअप करने के लिए एक जो पेज है ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं हाई स्कूल इंटरमीडिएट का और आप यहाँ देख सकते हैं स्नातक का, ठीक है, और यहाँ पर स्नातकोत्तर का, यानी कि आप बीए और एमए वगैरह या यूजी और पीजी किए हैं तो आप इसका डिटेल यहाँ पर फिलअप कर सकते हैं। यहाँ पर सिंपली आपको करना क्या है फ्रेंड्स कि यहाँ पर देखिए हाई स्कूल का जो विद्यालय का नाम है उसको फिलअप करना है, बोर्ड का नाम यहाँ पर फिलअप करना है, उत्तीर्ण वर्ष किस सन में आपने हाई स्कूल उत्तीर्ण किया है उसको भरना है, पूर्णांक आपको भर लेना है, उसके बाद प्राप्तांक यहाँ पर फिलअप करना है। जैसे प्राप्तांक यहाँ पर फिलअप करेंगे तो आपका जो प्रतिशत है वो ऑटोमेटिकली यहाँ पर चला आएगा। उसके बाद यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। यदि आपके पास मार्कशीट हाई स्कूल की सनद और मार्कशीट अलग अलग है फ्रेंड्स तो आपको यहाँ पर मार्कशीट को अपलोड कर लेना है और यहाँ पर आपको प्रमाण पत्र को अपलोड कर लेना है, ठीक है। तो इस सर्टिफिकेट को, ठीक है। तो अगर यदि आपका हाई स्कूल में इंक्लूड है, एक ही में है, तो दोनों जगह आपको हाई स्कूल की मार्कशीट को अपलोड कर देना है, ठीक है। तो और यहाँ पर इंटरमीडिएट की बात करते हैं तो यहाँ पर विद्यालय का नाम वही, बोर्ड का नाम, उत्तीर्ण वर्ष, पूर्णांक, प्राप्तांक और प्रतिशत ऑटोमेटिक आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर क्लिक करके आपको हाई इंटरमीडिएट का जो मार्कशीट है उसको डाउनलोड कर लेना है और उसको अपलोड कर देना है। ध्यान दें कि जब अपलोड आप करेंगे फ्रेंड्स तो 20 के बी में आपका जो डॉक्यूमेंट है होना चाहिए, जेपीजी हो या फिर पीडीएफ हो, किसी तरह का हो, वो सब कुछ चलेगा, ठीक है। तो चलिए फटाफट इसको हम लोग भर लेते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, जैसे ही यहाँ पर आप हाई स्कूल इंटर का जो डिटेल है उसको फिलअप कर लेंगे। यदि आपका जो यहाँ पर परसेंटेज, यहाँ पर जो आपका मैक्सिमम मार्क है और ऑब्टेन मार्क फिलअप करने के बाद परसेंटेज नहीं आता तो यहाँ पर आप टाइप करके भी लिख सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। जैसे ही आप यहाँ पर सब कुछ कंप्लीट कर लेते हैं तो सिंपली आपको क्लिक यहाँ पर क्या करना है, अगला पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे अगला पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक न्यू पोर्टल ओपन होकर आ जाएगा, एक नया पेज आपके सामने ओपन होकर के आ जाएगा फ्रेंड्स, ठीक है। तो इस तरह से एक नया पेज ओपन होकर आ जाएगा फ्रेंड्स। यहाँ पर आपको अपना फोटो अपलोड करना है और यहाँ पर सिग्नेचर अपलोड कर लेना है, ठीक है। याद रहे जो फोटो है फ्रेंड्स 20 के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और जो सिग्नेचर है आपका वो भी 20 के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो सिंपली आपको करना क्या है, यहाँ पर क्लिक करके आपको फोटो अपलोड कर लेना है। तो चलिए फटाफट हम लोग फोटो को अपलोड कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स जैसे ही आप फोटो और सिग्नेचर को अपलोड करने के बाद अगला पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह से एक घोषणा पत्र ओपन होकर के आ जाएगा। यहाँ जो चेक बॉक्स दिख रहा है फ्रेंड्स इस पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। क्लिक करने के बाद अगला पर आपको क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड्स जैसे ही अगला पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह से जो आपका फॉर्म है वो कंप्लीट हो गया है, ठीक है। आप इसका प्रिंट आउट निकाल करके सेव रख सकते हैं या फिर इसको पीडीएफ में अपलोड करके आप इसको रख सकते हैं। तो ये रहा फ्रेंड्स जानकारी आपको जो आवेदन फॉर्म है फिलअप करने का, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।